और यहां से घर के बाहर निकलते ही कुछ ऐसे नजारे हैं हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आप आप सब लोग बढ़िया होंगे और आज के इस वीडियो में मैं आपको तोड़ दूँगा अपने अपार्टमेंट का उससे पहले मैं आपको अपने नेबर हुट के बारें बताना चाहता हूँ कि मैं कहां रहता हूँ अपार्टमेंट के बारे में थोड़ी सी इंफरमेशन दूँगा फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे तो मैं अभी साउथ वीच नेबर हुट में रहता हूँ जो बे के एकदम किनारे है तो बहुत ही खुक्सुरत लोकेशन है बहुत ही अमेजिंग वीओ है मैं वह भी आपको दिखाँगा तो पहले मैं अपने घर से स्टार्ट करूँगा फिर उसके बाद हम थोड़ा बाहर जाके देखेंगे आपसपास का एरिया ये एक टू बेड्रोम टू बाथरूम अपार्टमेंट है इसको में शेयर करता हूँ अपने रूमेट के साथ और मुझे लगबख तीन या चार महीने हो गया है यह रहते हुए इससे पहले मैं एक सबर्ब है डेली सिटी वहां पर र लिविंग रूम है लिविंग रूम में यहां पर हम लोग खाना खाते हैं डाइनिंग टेबल पर यह क्योंकि सारे जिम्स बंध हैं तो एक मैंने बैंग खरीदाता और एक एड़स्टेबल डंबल्स का सेट लिया था तो बहुत ही जल्वी है जो कि यहां पर काउच है यह ह रूम लोग का तीवी है और मैं आपको बैठीो दिखा देता हूं ओ आग्यां ओटर अ कियों सबसरे बैस चीज लगती है मुझे स्का कि लुए कि बाहर बैठ्यों में बैट के चिल कर सकते हों सेग युजरी जब मेरे दोस्त आते हैं मेरे रूमेट के दोस्त आते हैं तो र यहीं बैटके चिल करते हैं आपको यह हम लोग का किचिन है यह हमारी दिशिस हैं इसे के लिए डिश्वाशर यहां बरतंद होने के लिए माइक्रोवेव, रेफ्रिजिरेटर और अब आपको अपना रूम दिखाता हूं सबसे पहले तो यह मेरा रूम है यह रहा मेरा बैड और यह है मेरा आफिस स्पेस यह मेरे पास पहले नहीं था बट क्योंकि कोबिट स्टार्ट हुआ वर फ्रॉम चरुआ गया है तो उसके बाद मैने यह सब चीज़े खरी दी पुरा मॉनिटर यह मेरे दोस्त का मैटरेस यहां काफी टाइम से रखा हुआ है और वह मूड में नहीं है इसको लेने के लिए तो मैंने ही इसे अभी रखा हुआ है और अच्छी चीज़ी है कि अगर कोई मेरे घर में कोई तो हम लोग के पास एक्स्टा मैटरेस है तो एड़स्स करने में बहुत ही इजी होगा यह है क्लॉजट बहुत मैसी है गाइस यह गाइस मेरा बाथरूम तो यह मेरा प्राइवेट बाथरूम है और मेरे रूम से अटेश्ट है दूसरे बाथरूम है वह मेरे रूमेट के रूम से अटेश्ट नहीं है बट वह भी टेक्निकली प्राइवेट बाथरूम हो गया अब मैं आपको अपने रूमेट का रूम दिखाता हूँ यह है भाई का रूम वहरी झालन, यौन एरी बीजन और वह भी खर्पर श्रॉना रही तुम्हीं है draugा है तो मैं आपने रूम्हेट से ले ले लिजी कि अरटू इड़े जिसाप कर और गर तू घर नहीं हो भी चीजbird दिखाए, इस बाहर का एरिया दिखाता हूं भाहर क्या है लॉंडरी और इमेनिटीज है विल्डिंग में अल्राइट गाइस, अब मैं आपको भाहर की चीजे लॉंडरी से स्टार्ट करते हैं और मैंने मास्क पहन लिया है क्योंकि मास्क मेंडेटरी है और हुडी डाली है, सान फ्रंसिस्को का जो वेदर है उसको हुडी वेदर बोलती है क्योंकि यहां हमेशा थोड़ा थोड़ा ठंडर रहता है मौसम साल भर इट्स सुनी और मैक्सियम टेंप्रेचर अराउं 18-19 डिग्री सेल्चियस और मिनीमम 11-12 ऐसा रहता है तो नहीं जादा यहां गर्मी पड़ती है नहीं जादा सर्दी तो एक दम पर्फेट वेदर है यहां का और अच्छी बात है लॉन्डरी घर के वाजू में ही है तो मुझे जादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है तो गाइज यह स्विमिंग पूल है बट कोविड के चलते बंध है काफी टाइम से कोई उस दी करता यह स्पॉट है बार्भी क्यों करने के लिए यहां पर यह मैंने जादा लोगों को देखना नहीं है क्योंकि मैं यह कोविड के अब मैं आपको जिम दिखा देता हूँ जिम मुझे लग रहा है बंध होगा यह इस जिम अभी भी बंध है यहां पर बीच में खुले जिम बट अब वापस से यहां पर केसिज बढ़े थे तो उसके लोगडन हुआ लोगडन लिफ्ट हो गया है लेकिन जिम अभी भी नही अब मैं आपको लेकर चलता हूँ ग्रॉसरी स्टोर पर यह बहुत अच्छा एडिया लगता है मुझे यहां लीजिंग ओफिस है और शाम को यहां पर आओ तो बहुत ही चहल पहल रहती है बच्चे खेलते हैं सेम इंडिया दर सी फीलिंग आती है ऐसा लगता है कि आप जाने का तो आब बस यहीं पर आके ग्रॉसरी दे चकते हैं मैं अंदर नहीं जांगा और यह एक बिलिडिंग के अंदर ही रेस्टोरांट है तो यहां पर अभी भी इंडोर डाइन में चालू नहीं हुई है बस आउडोर डाइन में चालू है तो आप जैसा देखके हैं लो गढ़ाए और घर के महार आते ही अफ देख सकते हैं पूरे टाइम शनी रहता है यहाँ आओ चुल करो काफी चेहल पाहल रहती आप जो आप जो पर देखता हूं तो गायस मुझे बैस पर जो लगता है यहाँ पर मैं उतना जादा भागने नहीं जादा था लेकिन मैं यहा जोग करते रहते हैं तो मैं काफी फ्रिक्वेंटली यहां पर जॉग के लिए आने लगाँ और इनफेक्ट जो मैं बाकी लोगों को देखता हूं और प्लस यहां से व्यू इतना अच्छा है तो शहद मैं एक्स्ट्रा भी दॉड़ पाता हूं क्योंकि मेरा को मोडिवेशन द पर लोगों को देखकर और जो व्यूज है इतने अमेजिंग यहां पर तो डेफिनिटली काफी अच्छा है मेरी हैल्ज के लिए कि मैं यहां पर बोर फ्रिक्वेंटली जॉग करने आ रहा हूं तो गाइज अब मैं आपको अपने कुछ फेवरिट स्पार्ट दिखाता हूं कि जहां जहां मैं काती जादा जाता हूं तो जो आपको ब्रिज दिख रहा है यह बे ब्रिज है जो सेंसे इसको को ओकलेंड से करेक्ट करता है इसको मैंने अपने एक सबसे फर्स्ट वीडियो मैं इधी दिखाया था जाग्रुज फे il теб वीडियो कीया था गवि हम लोग जयेंगे ब्रिज की उस पार्क वहां एक पार्क है वहां पर मैं आपको दिखाऊंगा वहांसे विू दिखाऊंगा फिर उसके पाद है यहां पर मुझे ही बताव हूंता बयुर है यूजिली ह तो अभी हम लोग जाएंगे बिरिज के उस पार्क, वहाँ एक पार्क है, वहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, वहाँ से व्यू दिखाऊंगा फिर उसके पास एक पीर है, यहाँ पर मुझे नहीं बदा वह पूनता पीर है, बट यूजिलि हम लोग जो पाटी करते हैं, तो यह एक दम पास है आपको में दिखा रहा हूँ वे ब्रिच तो गाइस में आया चो कहा हूँ जिस पार्क की में बात कर रहा था तो वो यह पार्क है मैं आपको अभी दिखाता हूँ और यह मेरे घर से लगवक फांच मिनट की वाक है और यहां पर आप देख सकते हैं काफी लोग आते हैं पिक्निक के लिए अपने डॉक को लेकर आती हैं काफी सही स्कॉट है चिल करने के लिए आपको आपको यहां से पियर दिख रहा हुगा एक मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ जोड़ा अब हम लोग वहां जाने वाले हैं और वो मेरा फेवरिट स्पॉट है आफ्टर पार्टी क्योंकि जब हम पार्टी करते हैं तो उसके बाद बहां जाते हैं और फिर जो एंड है वहां से बहुत साइव आता है वेबरिज का और पूरे जो सिटी की जो डाइलाइन है उसका तो अब वहां भी चलते हैं और गाइस हम लोग आ चुके हैं और स्पियर का नंबर है 14 मुझा पता चलाए यहां पर जबकि मैं काफी बार आता हूं यहां अब चलते हैं इसके अंदर आर गाइस हम लोग आलमोस पहुच चुके हैं यहां पर फिशिंग चल रही है तो यह हम लोग का पर पर आते हैं यहां और यहां से आपको व्यू दिखाता हूं तो गाइस जो सबसे ऊची बिल्डिंग है वहाँ पर जो आपको दिख रही है वह सेल सोर्स टॉवर है सेंस फंसी सबसे ऊची बिल्डिंग है वो जो दूर आपको दिख रहा है वो है कोईट टॉवर और बस बहुत ही अच्छा व्यू आता है यहां से, स्काइलाइन का और प्रेवरिज का और आइलेंड का मैं अश्यूर नहीं हूँ कि यह अच्छा आइलेंड है कि नहीं है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा या विडियो में ऊपर एक लाइन आइड कर दूँगा कि कौना आइलेंड ही है बट ओवर आल बहुत ही अच्छा स्पॉट है तो गाइस अब हम लोग चलने वाले हैं मैं फेरी बिल्डिंग की तरफ तो फेरी बिल्डिंग यह है मैं थोड़ा जूम कर तो तिका देता हूं अच्छा सब्सक्राइब अच्छा की मैंने बताया था तो काफी हैपनिंग हो गया अगर मैं दो हफ्ते पहले ही वीडियो बना था तो पूरा यहां पे जैड रहता है ओविस्थी लोग चल रहे हो थे लोग भॉक पर आ रहे थे लेकिन रेस्टरांट सारे बंद है बस टेक आउट चालूँदा तो वो मजा नहीं था अपसीडी में अच्छा लग रहा है जान आ गई है और गाइस जो इस एरिया के मुझे अच्छी बात लगती है वो यह कि जितनी भी बड़ी टेक कंपनी से गूगल फेस्टूप लिंग्डिन सबके ऑफिस यहीं है पांच मिनट की दूरी में तो वो एक अच्छी चीज़ है इस्पेशली जो लोग टेक में काम कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही सही प्लेस है यह रहने के लिए तो क्योंकि कोविड चल रहा है तो उस विए से नेटवर्किंग इविंट्स नहीं हो रहे हैं बटाए अच्छा रहता है नेटवर्क करने के लिए नहीं लोगों से मिलने के लिए और क्या चल रहे है टेक्नालोची में वो सब जानने के लिए तो डेफिनिट्ली आम लुकिंग फॉवर्वर्ड तो इट यह गाइस टेरी बेर्डिंग वरा एरिया काभी साही जगहे चिल करने के लिए और यहां साथ बखती है तो सोच रहा हूं मैं भी कौफी ले लेता हूं गाइस बहुत लंबी लाइन थी अंजर तो कौफी के प्लैन को मैंने कैंसल कर दिया और गाइस मुझे लगता है कि मैं इस वीडियो को यहीं एंड करता हूं क्योंकि यहां पर इतने स्पोट्स हैं अगर मैं सारे स्पोट्स अगर दिखाने लग जाओंगा तो मुझे शायद यहां पूरा दिन स्पेंट करना पड़ेगा उसके बाद भी मैं शायद सारे स्पोट्स कवर नहीं कर पाँँगा तो मैं क्या करूंगा कि और वीडियो बन आई हो तो इसको लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैं मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में